नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर आप Navigation Bar चेंज कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम बात करेंगे Navigation Bar के बारे में, ठीक है, उसको चेंजेस कैसे कर सकते हैं। तो अगर आपको पता नहीं है तो आज के इस वीडियो को पूरा देखना होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको जो भी सेटिंग है वो यहाँ पर देखने को मिल जाएगा और आपको ये पता लग जाएगा कि क्या-क्या सेटिंग हम कर सकते हैं और क्या चेंजेस हम कर सकते हैं Navigation Bar में, ठीक है। तो Navigation Bar दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ। Navigation Bar दोस्तों आपका ये है, ठीक है। नीचे में जो होम बटन, रिसेंट बटन और बैक बटन है, ये है दोस्तों आपका Navigation Bar, ठीक है। ऊपर का बार तो दोस्तों यहाँ पर इसको कहते हैं स्टेटस बार। तो आपको पता होगा ऊपर का है स्टेटस बार और नीचे का है Navigation Bar, और इसको नेविगेशन कीज कहते हैं, ठीक है। तो इसी का सेटिंग हम करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। और दोस्तों यहाँ पर शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, ठीक है, या तो फिर आप हमारे चैनल पर पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। यदि आपको ऑनलाइन पैसा कमाना है तो डिस्क्रिप्शन पर लिंक भी आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमें जाना है सेटिंग पर, उसके बाद हमें स्क्रॉल डाउन कर लेना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों हमें Navigation Bar का सेटिंग जो है आपको, अ, नीचे में देखने को मिल जाएगा एडिशनल सेटिंग के अंदर पे, ठीक है। तो उसमें जाइए, उसमें जाने के बाद दोस्तों हमें सेलेक्ट करना है फुल स्क्रीन डिस्प्ले। उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं सिस्टम नेविगेशन का ऑप्शन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, ठीक है, नेविगेशन। तो आपको दोस्तों यहाँ पर एक मिरर बटन्स करके ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो उसी के थ्रू आप चेंज कर सकते हैं अपने मिरर बटन्स के मदद से अपने बटन्स को, ठीक है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको बटन्स नहीं चाहिए, फुल स्क्रीन जेस्टर को इनेबल कर लें, बटन्स आपका हाइड हो जाएगा, ठीक है। तो बटन्स को आप यहाँ पर हाइड कर सकते हैं और Navigation Bar को हाइड कर सकते हैं आप, ठीक है। अगर आपको Navigation Bar हाइड कर देना है तो आप फुल स्क्रीन जेस्टर को इनेबल कर ले और स्वाइप जेस्टर यूज़ करना सीख लीजिएगा। अगर आपको बटन्स चाहिए तो बटन्स को दोबारा से इनेबल करें, आपको बटन्स मिल जाएगा। और दोस्तों अगर आपको बटन स्विच करना है तो आप मिरर बटन्स को यहाँ पर ऑन ऑफ करें, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों बस इतना ही सेटिंग्स आपको मिल जाते हैं। यहाँ की दोस्तों अगर आपको Navigation Bar जो है उसका कलर चेंज करना है, Navigation Bar का कलर चेंज करने के लिए दोस्तों मैंने एक वीडियो भी बनाया हुआ है, आप उसको भी देख सकते हैं, या फिर मैं आपको यहाँ पर एक और बार बता देता हूँ। प्ले स्टोर पर जाइए, Navigation Bar करके आपको एक एप्लीकेशन मिलेगा, ठीक है। प्ले स्टोर पर जाइए, यहाँ पर सर्च कीजिए Navigation Bar करके, N A V I Navigation bar. तो उसके बाद दोस्तों आपको ये चीज़ जो है डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं Navigation Bar को आप इतने कलर्स में चेंज कर सकते हैं <clears throat> और Navigation Bar दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से कलरफुल देखने को मिल जाएगा। आपको जिस तरह का Navigation Bar चाहिए, जिस तरह का कलर चाहिए, आप उसको <clears throat> सेट कर सकते हैं, ठीक है। तो बस इतना ही है। अगर आपको चेंज करना है तो आप उस एप्लीकेशन की मदद से कर सकते हैं। तो एक दो ऐप, एक दो एड्स चलते हैं, उसमें ज़्यादा एड्स नहीं है, आसानी से आप यूज़ कर पाओगे। तो आज की इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। Thanks for watching.